प्रिया शादी करने के नाम से डर रही थी और बार बार अपनी मम्मी से एक ही बात कह रही थी, मम्मी यहाँ मायके में तो आपने ये बात सबसे छुपा ली और मेरी कभी भी इंसल्ट नहीं होने दी, पर ससुराल में ये बात किसी को भी पता चल गई तो? आप जानते हो ना मम्मी, वहां मेरा कितना अपमान होगा जब मेरी सास और पति को ये पता चलेगा कि मैं रात में सोते वक्त बेड पर सुसु करती हूँ, जो कि मेरे कंट्रोल से बिल्कुल बाहर है। प्रिया बेटा, मैंने तेरी दवाइयां सूटकेस में रख दी हैं, तूने समय पर लेती रहना। तू घबरा मत, डॉक्टर ने भी तो यही बोला है ना कि तुम्हें तनाव बिल्कुल भी नहीं लेना है और रात को सोने से पहले सुसु करके सोना, तो तुम्हें ही परेशानी नहीं होगी। अपने खाने पीने का ध्यान रखना और सोते समय अपने मोबाइल में आधी रात का अलार्म भी लगा लेना, जैसे यहाँ लगाकर सोती हो। प्रिया उस वक्त माँ की बात को सुन लेती है, पर उसके मन में इस बात को लेकर बहुत डर और घबराहट पैदा हो रही थी। कुछ दिनों बाद प्रिया की शादी हो जाती है और वो अपने ससुराल आ जाती है। कुछ दिन तक प्रिया अपने फोन में अलार्म लगाकर सोती है तो सब कुछ ठीक चल रहा था, पर एक दिन।
प्रिया, अचानक मुझे ऑफिस के काम से बाहर जाना पड़ रहा है, पर मैं दो दिन में वापस आ जाऊंगा। तुम इस बात को लेकर मेरे से नाराज तो नहीं होना?
नहीं नहीं, मैं भला क्यों नाराज होने लगी, आपका काम पहले है, आप अच्छे से काम करके लौटना। अरे रवि बेटा, तू चिंता क्यों करता है, मैं हूं ना बहू का ख्याल रखने के लिए। हम दोनों सास बहू खूब मजे करेंगे। रवि काम से बाहर चला जाता है। उसी रात, प्रिया बेटा, ये देख, मैंने हम दोनों के लिए कितनी बढ़िया वाली आइसक्रीम मंगवाई है, हम दोनों मिलकर खाते हैं। पर मैं तो आइसक्रीम खाती ही नहीं हूँ, क्योंकि ठंडी चीजें खाने से मुझे और ज्यादा सुसु आता है। पर माँ जी को मना कैसे करूं, उन्हें बुरा लगेगा। मुझे आइसक्रीम खानी पड़ेगी। है ना कितनी बढ़िया वाली आइसक्रीम, हमारे यहाँ की मशहूर आइसक्रीम है। एक काम करो, जब तक रवि वापस नहीं लौटता हम दोनों सास बहू एक ही कमरे में सो जाती हैं। रात को सोते समय गप्पे मारेंगे। जी जी ठीक है माँ जी, जैसा आप कहें। अब क्या करूं, मुझे माँ जी के साथ सोना पड़ेगा। कहीं रात में मेरा सूसू निकल गया तो मेरी तो सारी सच्चाई माँ जी और रवि के सामने आ जाएगी। उस रात प्रिया दो बार अलार्म लगाकर सोई थी, इसलिए वो रात में दो बार बाथरूम हो आई थी, पर चिंता और डर से वो पूरी रात सो नहीं पाई थी। वो रात तो जैसे तैसे कट गई, अगली रात जब प्रिया अपनी सास के साथ सोई तो उसका फोन चार्ज नहीं था। इस वजह से उसकी बैटरी खत्म हो गई और फोन स्विच ऑफ हो गया। प्रिया गहरी नींद में थी तो उसे पता ही नहीं चला कि उसे रात में उठकर बाथरूम जाना है। अगली सुबह जब प्रिया सोकर उठती है, उसका पूरा बिस्तर गीला था। घबराहट से उसके पसीने छूटने लगते हैं। प्रिया की सास ये सब देख लेती है और गुस्से में प्रिया पर चिल्ला पड़ती है। इतनी देर में रवि भी वापस आ जाता है। रवि बेटा, हम बेड पर सूसू करने वाली बहू ले आए हैं। मुझे तो सचमुच इसे अपनी बहू कहते हुए शर्म आ रही है। दुनियादारी और समाज में किसी को भी पता चल गया तो सब लोग हम पर हंसेंगे। अब मैं इसका क्या करूं? इसके माँ बाप ने भी हमसे इस बात को छुपाया और तो और इसने भी हमसे इतनी बड़ी बात छुपाई। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं तो कहती हूं इसे अभी के अभी इसके माँ के घर भेज दे। अब तू ही इससे बात कर।
माँ, मैं ये बात जानता हूं। मुझे पता है कि प्रिया को रात में बेड पर सूसू करने की आदत है।
क्या तू ये बात जानता है और तूने ये बात मुझसे छुपाई? आते ही बीवी का गुलाम हो गया। रवि इस बारे में जानते थे, पर उन्होंने मुझसे इस बात के बारे में पूछा भी नहीं और गुस्सा भी नहीं किया। पर रवि को ये बात कैसे पता चली? मैं तो रोजाना अलार्म लगाकर सोती हूँ।
माँ, ये बात मुझे उस दिन पता चली जिस रात प्रिया बहुत गहरी नींद में थी। अलार्म मैंने ही बंद किया था। तब मैंने देखा प्रिया के आसपास बिस्तर गीला हो रहा था। मैं उसी वक्त समझ गया था। प्रिया, तुम्हें याद होगा जब उस दिन तुमने मेरे उठते से ही बेडशीट चेंज कर दी थी ताकि मुझे पता न चले। माँ, प्रिया की नजर से सोचो, वो खुद इस आदत से कितनी शर्मसार होती होगी। शायद ये कई रातें सो भी नहीं पाई है। माँ, आप जानती हो इस आदत की सबसे बड़ी वजह तनाव है। आप तो खुद कहती हो किसी भी बीमारी की सबसे बड़ी वजह चिंता होती है। और माँ, हम कितनी बीमारियों का शिकार होते हैं, पर उन्हें ठीक करने के लिए इलाज के साथ साथ हमें अपनों के सहयोग की भी तो जरूरत होती है। तभी तो हम बीमारी से लड़कर ठीक हो पाते हैं। माँ, इस वक्त प्रिया जिस जगह खड़ी है, शायद हम दोनों उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते। इस वक्त प्रिया को हम दोनों के सहयोग की बहुत जरूरत है। अच्छा माँ, एक बात बताओ, अगर यही आदत मुझ में होती तो फिर तुम क्या करती? मेरे ठीक होने में मेरी मदद करती या फिर मुझ पर गुस्सा करके मुझे घर से निकाल देती? माँ, अगर आप प्रिया को इस घर में नहीं रख सकती तो मैं प्रिया को लेकर कहीं और चला जाऊंगा।
रवि की बातों को सुनकर प्रिया की आंखों में आंसू भर आते हैं और वो रो पड़ती है। सचमुच रवि एक अच्छा पति होने के साथ साथ एक अच्छा इंसान भी था। मुझे माफ कर दे बेटा, तू ये घर छोड़कर चला जाएगा तो मैं किसके सहारे रहूंगी। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई प्रिया बहू, मुझे माफ कर दो। मुझे तुम्हें समझना चाहिए था, न कि तुम्हारी कमी को ढूंढना चाहिए था। एक माँ होकर भी मैं तुम्हारी परेशानी को समझ नहीं पाई। नहीं माँ जी, आप मेरी माँ हो और माँ कभी अपने बच्चों से माफी नहीं मांगती। मैं सचमुच कितनी भाग्यशाली हूँ जो मुझे पति के रूप में रवि और माँ के रूप में आप मिले। प्रिया अपनी सास के गले लग जाती है। ये देखकर रवि भी बहुत खुश होता है।
प्रिया अब रात में तरल पदार्थ ज़्यादा नहीं लेती थी और समय पर सोती थी। प्रिया रात में कभी अलार्म से ना उठ पाए तो रवि उसे उठा देता था ताकि प्रिया को रात में कोई परेशानी ना हो। प्रिया की सास और रवि प्रिया को खुश रखते थे। धीरे धीरे रवि और सास के सहयोग से कुछ समय में ही प्रिया की ये आदत पूरी तरह से छूट जाती है। जीवन अनिश्चितताओं से भरा हुआ है। यहाँ कब क्या होगा, कहाँ होगा, कैसे होगा, किसी को भी नहीं पता। ये कहानी है चंदा की। चंदा के पति का नाम राकेश है, जो भाड़े की टैक्सी चलाता है। चंदा गर्भवती है। पूरे तेरह साल के लंबे इंतज़ार के बाद उसकी गोद भरी है। उसका आठवां महीना चल रहा है। उसकी सास सुभद्रा तो पूरा दिन उसके पीछे पड़ी रहती है। बहू ये खाओ, बहू वो खाओ, ज़्यादा काम मत करो, आराम करो। सारा दिन आराम ही तो करती हूँ माँ जी, आप कुछ करने कहाँ देती हैं? अभी मैं नहीं करने देती, कल को तेरा बच्चा कोई काम नहीं करने देगा। <laughs> चंदा अपनी सास की बातों को सुनती और मुस्कुरा देती। वैसे वो भी सारा समय अपने आने वाले बच्चे के ख्यालों में ही खोई रहती और अपने पति राकेश से अपने आने वाले बच्चे के बारे में बातें करती और उसके लिए कुछ न कुछ बनाती रहती। अजी देखिए तो, ये मोजा कैसा लग रहा है, इसका कलर कैसा है, अच्छा है ना? हमारे आने वाले बच्चे को पसंद तो आएगा ना?
<laughs> हाँ बहुत अच्छा है और बहुत सुंदर भी। पिछले दस दिनों से मैं देख रहा हूँ कि तुम इसे बनाने में दिन रात लगी हुई हो।
अरे सारी तैयारी पहले से करके रखनी होगी। सुनो, कल और ऊन ले आना, मुझे और भी मोजे बनाने होंगे। छोटा बच्चा आने वाला है, उसके पास तो कई सारी चीजें होनी चाहिए ना। चंदा की बात सुनकर राकेश मुस्कुराते हुए उसे देखता है और महसूस करने की कोशिश करता है माँ की उस ममता को जो अपने अनदेखे बच्चे के प्रति उमड़ने लगती है जब से वो उसकी कोख में आता है। एक दिन की बात है, राकेश काम पर जाने की तैयारी कर रहा था। चंदा अपने घर की सीढ़ियों से नीचे उतर रही थी, तभी अचानक उसका पैर फिसल गया। आह आह! चंदा सीढ़ियों से लुढ़कती हुई नीचे आ गिरी। उसके सिर में बहुत चोट लगी। ज्यादा खून बहने के कारण वो बेहोश हो गई। राकेश और उसकी माँ चंदा को लेकर तुरंत अस्पताल भागे।
चंदा को इंटरनल ब्लीडिंग भी बहुत हो गई है। हमने ऑपरेशन करके उसकी जान तो बचा ली है, लेकिन हमें दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि हम उसके बच्चे को नहीं बचा पाए। हे ईश्वर, ये क्या हो गया? ये बात मैं उसे कैसे बताऊंगा? मिस्टर राकेश, हमें आपको एक बात और बतानी है। आपकी पत्नी अब कभी भी मां नहीं बन पाएगी।
तेरह साल के लंबे इंतजार के बाद एक बहुत बड़ी खुशी चंदा के घर में आने वाली थी, लेकिन उस खुशी को ग्रहण लग गया था और डॉक्टर की ये बात कि चंदा अब कभी माँ नहीं बन सकेगी, चंदा के जख्मों के दर्द को और भी बढ़ा रहा था। वो बेचारी अपने बनाए छोटे छोटे कपड़े और मोजे को अपने सीने से लगाती और कहती, अब कौन पहनेगा इसे? मैं किसे इसे पहनाकर काला टीका लगाऊंगी? भगवान, क्यों क्यों भगवान, क्यों? क्यों मुंह से निवाले को छीन लिया? क्यों सूनी कर दी मेरी कोख हमेशा के लिए? चंदा दुखों के उस सागर में फंस गई थी जहां हर ओर दर्द ही दर्द था और उस दर्द के कारण चंदा ना तो ठीक से खाती न ठीक से सोती। उसकी सास उसे समझाती और राकेश को भी उसे समझाने के लिए कहती, लेकिन राकेश भी उसे क्या समझाता, उसका दुख भी तो कम नहीं था। हाँ, वो मर्द था तो उसे मजबूत दिखाना उसकी मजबूरी था, लेकिन चोरी छिपे वो भी रो ही लेता था।
ईश्वर, जो होना था वो तो हो गया, लेकिन मेरी पत्नी को हिम्मत दीजिए इस दुखों का पहाड़ को उठाने के लिए।
एक दिन की बात है, राकेश ने चंदा को अपने साथ बाहर घूमने के लिए जाने के लिए कहा, क्योंकि उसे लगता था कि बाहर उसका थोड़ा मन लगेगा। लेकिन चंदा ने बाहर जाने से साफ इनकार कर दिया।
चंदा, देख, मैं जानता हूं कि तेरा दुख बहुत बड़ा है, लेकिन हमेशा दुखों में तो नहीं रह सकते ना। अरे तूने देखा है कि कैसा हाल बना लिया अपना। अगर तुझे कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा, मां का क्या होगा? तू जानती है ना, तेरे बिना मैं एक पल भी नहीं सो पाऊंगा।
राकेश की बात सुनकर चंदा ना चाहते हुए भी सिर्फ उसका दिल रखने के लिए बाहर घूमने के लिए गई। वो अपने मोहल्ले से कुछ दूरी पर ही गए थे, तभी उन्हें मोड़ पर काफी भीड़ दिखाई दी। चंदा और राकेश वहां गए तो उन्होंने देखा कि सड़क किनारे एक दूधमुही बच्ची पड़ी है और वो लगातार रोए जा रही है। आसपास खड़े लोग उस बच्ची को देख तो रहे हैं, लेकिन उसे चुप कराने की बजाय उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं।
सौ प्रतिशत ये किसी की नाजायज औलाद है। अरे जब पालने की औकात नहीं होती तो पैदा क्यों करते हैं लोग इसे, हैं? बड़ा खराब समय आ गया भाई साहब। हाँ, आजकल तो ये चलन बन गया है, हैं? बच्चा पैदा करते हैं और रोड पर फेंक देते हैं, कभी डस्टबिन में फेंक देते हैं तो कभी कहीं और। खुद तो नाजायज काम करते हैं और ठप्पा बच्चों पर लग जाता है।
लोग अपनी बातों में उलझे हुए थे। इस बीच चंदा ने उस नन्ही सी बच्ची को गोद में उठाया और उसे सीने से लगा लिया। वो बच्ची उसके सीने से लगकर चुप हो गई और चंदा ने पहली बार उस सुख का अनुभव किया जिसे उसने कभी महसूस नहीं किया था। वे दोनों उस बच्ची को घर ले आए। सुभद्रा ने जब उस बच्ची को देखा तो उसके जहन में बहुत सारे सवाल आए कि ना जाने ये किसकी बच्ची है, कैसे घर की है, क्या ये कभी तुझे मां स्वीकार करेगी? उसने ये बात चंदा से कही तो माँ जी, शायद ये भगवान की ही कोई योजना है, तभी तो ये बच्ची मुझे मिली। क्या हुआ कि मेरी गोद नहीं भर सकती, लेकिन मैं माँ तो बन ही सकती हूँ और इसके लिए बच्चे का कोख से जन्म लेना तो जरूरी नहीं। कृष्ण भगवान भी कहाँ यशोदा मैया की कोख से जन्मे थे, लेकिन उन्होंने माँ से बढ़कर प्यार दिया था उन्हें। सुभद्रा ने चंदा की बात सुनी और जब चंदा की आंखों में कई महीनों के बाद उन्होंने खुशी देखी तो फिर उसने उसे कुछ नहीं कहा। वो बच्ची इस घर में खुशी बनकर आई थी, इसलिए सबने उसका नाम खुशी रख दिया। खुशी मेरी बच्ची, ये देख तुम्हारी माँ ने क्या क्या बनाया है तेरे लिए, तुझे पसंद है क्या? ये देख छोटी सी फ्रॉक, छोटे छोटे मोजे, चंदा को जीने की एक नई उम्मीद खुशी के रूप में मिल गई थी, लेकिन ज़िंदगी में अभी और बदलाव आने थे। एक दिन चंदा खुशी को लेकर इंजेक्शन दिलवाने अस्पताल गई हुई थी। तभी वहाँ उसकी नज़र तीन बच्चों पर गई, जो कुछ देर पहले ही अनाथ हो गए थे। उनके माँ और पिता दोनों की मौत करंट लगने से हो गई थी। वे तीनों छोटे छोटे बच्चे अपने माँ पिता के मृत शरीर से लिपट लिपट कर रोए जा रहे थे।
बाबा बाबा उठो ना, बाबा उठो ना।
माँ माँ क्या हो गया तुम्हें? उठो ना, आँखें खोलो ना। माँ आँखें खोलो ना। अब हमारा ध्यान कौन रखेगा माँ? कौन हमें खाना खिलाएगा? कौन कपड़े पहनाएगा? स्कूल भेजेगा? हमारे लिए खिलौने लाएगा? चंदा ने उन बच्चों को रोते देखा तो उसका कलेजा फटने लगा। उसे ऐसा लगा कि ये बच्चे उसके हैं और अगर वो उसका ध्यान नहीं रखे तो कुछ भी हो सकता है। इसलिए उसने कुछ नहीं सोचा और उन्हें गले से लगाते हुए कहा, बच्चों, मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम लोग बिल्कुल परेशान मत हो, मैं रखूँगी तुम्हारा ध्यान। चंदा उन तीनों बच्चों को घर ले आई। सुभद्रा ने जब उन बच्चों के बारे में उससे पूछा तो उसने उसे सारी बातें बता दी। इस बीच राकेश भी आ गया था। बच्चों को देखकर उसे भी दया तो आई, लेकिन उसके मन में एक ही सवाल आ रहा था कि
मैं एक मामूली टैक्सी ड्राइवर हूँ। एक बच्चे को तो किसी तरह पाल ही लूँगा, लेकिन तीन और।
चंदा ने सिलाई का काम शुरू कर दिया। उससे पैसे आने लगे तो दोनों की कमाई से बच्चों का गुजारा ठीक से चलने लगा। लेकिन शायद ईश्वर ने कई और बच्चों के लिए चंदा की गोद निर्धारित कर दी थी। कई और बच्चों के द्वारा उसे माँ पुकारना था। इन चार बच्चों के बाद चंदा आठ और बच्चों को अपने घर लाई। उनमें से कोई सड़क पर भीख माँगता था तो कोई अपाहिज था, कोई अंधा था तो किसी का दिमाग ठीक से विकसित नहीं हुआ था, तो उसके घर वालों ने ही उसे छोड़ दिया था। क्यों फिक्र करते हैं आप? बारह बच्चे हैं तो क्या हुआ? हम इन्हें पालने के लिए और मेहनत करेंगे, दिन रात एक कर देंगे, लेकिन इन्हें तकलीफ़ नहीं होने देंगे। इन्होंने बहुत तकलीफें झेली हैं। ये इतना आसान तो नहीं है बहू। माँ, आप लोग साथ देंगे तो सब आसान होगा। मैं तो इतना जानती हूँ कि ये सब ईश्वर का लिखा हुआ है। तभी तो जिसकी कोख से एक बच्चे का जन्म भी नहीं होना था, वो आज बारह बच्चों की माँ है। राकेश ने टैक्सी चलाना छोड़ दिया और उसने अपने खाने पीने की दुकान शुरू की। सुभद्रा और चंदा उसका पूरा साथ देते। ईश्वर की कृपा और उन गरीब मासूमों की दुआ का ही परिणाम था कि उनकी दुकान खूब चलती थी। बारह बच्चों की माँ के नाम से वो दुकान इतनी फ़ेमस थी कि लोग दूर दूर से उसकी दुकान में आते और उस औरत के प्रेम को देखते जो उनकी सगी माँ तो नहीं थी, लेकिन सगी माँ से कम भी तो नहीं थी।